क्लास स्टूडेंट आपका आज की अनलाइन क्लास में बहुत बहुत स्वागत है हम बगिया ओफिस में बैठे हुए है ठीक है सौनम चोहान आप प्रिजेंट है याप ठीक है कोई बात नहीं आप इस तरहीके से मत कहिए कि हाँ पहले कामनी को बता जाने का भीजिए है सर क्या का आई डोंट नो लेकिन आप रेगुलर रहिए आपकी जो इमेज है उसको आप बरकरार रखिए ठीक है और आप रेगुलर रहिए क्योंकि यह इस आप दो के साथ अधिक तर आता है देखिए मैं भी कह रहा हूँ अधिक तर अंसिका और अब ठीक है आप लोग रेगुलर रहेंगे तो कोई प्रॉलम नहीं होगी फिलाल अभी हम लोग इस पर डिसकसन ना करते हुए अपना जो पढ़ाई की बात करना है हम उस पर जाते हैं और उस पर अगर हम डिसकसन करेंगे तो जैसा कि आप लोगों ने सखाया कि थोड़ा सा हमें मार्कर भी चाहिए होगा ठीक है तो मार्कर की हेल्प ओके तो देखे जैसा कि हम जानते हैं कि अभी हम डिसकसन कर रहे हैं प्रॉपर्टीज और क्रिष्टलाइन अ एमर्फर सॉलिब क्रिष्टलाइन और डिसकसन चाहिए तो हम यह चाहेंगे कि जल्दी जल्दी आप लोग जॉइन कर लिजे जल्दी से आप लोग क्लास में आ जाईए ठीक है तो अब आप जल्दी से जुड़ जाएंगे अभी तक नो लोग जुड़े हुए हैं केबल अनबदीप, अनुराग दुबे इनको थोड़ा सा ये मैसेज डाल दो जल्दी से यूटूब लिंक डाल दीजे जिससे कि सभी लोग जुड़ जाएं ठीक है थोड़ा सा सिगनल का इसू आ रहा है आज बीकर में लेकिन हमारे अमिद भाई और सौनी जी के सहयोग से हम आपको क्लास ले पा रहे हैं और ओफिस में हैं तो उसमें थोड़ा सा नेटवर्क की समस्या का समाधान हमारा करा पाए हैं ये दोनों हमारे भाई लोग सौनी जी और अमिद भाई तो गोड अप्टर नून आप सभी को और हम चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं आपके मैसेज को रोग देते हैं और बकाया आप सब को बला लीजे और हम इसको अगर अपने आपको इधर ले जाते हैं और अब इसको कर लेते हैं बिल्कुल आपने हमें सही सलाई दे थी देखिए इसमें फूपा पी जा जाता है अच्छी बात है तो देखे जैसा कि हम लोग डिसकसन कर चुके हैं अबाउट दा क्रेस्टलाइन सॉलेड एस बेल एस दा एमोरफा सॉलेड फिर हमने इसके बाद यहां पढ़ लिया था आईसोट्रोपिक नेचर और एनाईसोट्रोपिक नेचर अब हमें जो डिसकसन करना था वो डिसकसन हमारा यहां होना था अभी भी दसी लोग जोड़े हुए हैं जल्दी से आप सभी को जोड़ दीजे मैसेज कर दीजे इससे सब लोग जोड़ जाएं तो अभी हम करें डिस्टिंग्शन बिट्विन क्रिस्टलाइन एन एमर्फस सॉलेड जो क्रिस्टलाइन और एमर्फस सॉलेड है उनके बीच में डिस्टिंग्शन कर रहा है उनके बीच में बिभेत कर रहा है सेफ होता है और अगर हम एमोर्फस की बात करते हैं तो एमोर्फस जो हैं वो irregular सेफ के होते हैं बात करेंगे melting point को तो देखिए जो हमारे crystalline solid हैं उनका एक sharp melting point होता है जो हमारे crystalline solid है they have the sharp melting point but in case of amorphous solid soften over a range of temperature ये एक particular range of temperature पर होते हैं जैसे अगर आप कहीं भी एक question पूछिए और आप ये बात करिए कि क्या glass है उसका कोई specific melting point है क्या जो glass है उसका कोई specific melting point है आप लोग good afternoon तो इतने लोग कर रहे हैं लेकन अगर वह ही जुडने की बात कर रहे हैं जुडने की बात कर रहे हैं तो उसमें के बला भी nine तो अभी दस लोग जोड़े हुए हैं ठीक है आप हां तो देखे अगली बात की जा रही है यहां पर वेन कट में थे साथ के cleavage property की बात करते हैं अगर इनको किसी sharp tools से अगर cut कर देते हैं किसी sharp tools से अगर हम इसको cut कर देते हैं तो यह क्या है smooth age देता है कि smooth किनारा देता है इसमें और अगर हमने आपसे वही बात amorphous के लिए की तो amorphous को अगर हमने substance को cut किया two pieces में तो irregular surface देते हैं यह ठीक है इसके बाद बात की जा रही है हाँ पर heat of fusion की बात की जा रही तो जो heat of fusion है दे है definite and characteristics heat of fusion मतलब जो melt कराने के लिए fuse कराने के लिए जो heat चाहिए जैसे पर कहते हैं न fuse उड़ गया तो fuse क्या है वो fuse हमारा मतलब हो है गल गई बोची जो एक बाएर पतला सा बाएर एक लगा हुआ था वो fuse हो गया मतलब melt हो गया they have a definite and characteristics heat of fusion okay they do not have definite heat of fusion जो हमारे amorphous solid है उनकी कोई specific या एक fix कोई भी heat of fusion नहीं होती एन इसो ट्रॉपिक में के बेस पर हम differentiate करें तो जो crystalline solid है वो एन इसो ट्रॉपिक होते हैं और वहीं आपके amorphous हैं वो आईसो ट्रॉफिक होते हैं इस पर डेटेल डिसकस्न हो चुका है नेचर एक्टव में जो crystalline solid है उन्हें true solid कहा जाता है रियल solid कहा जाता है लेकर अगर हम amorphous की बात करें तो उन्हें pseudo solid कहा जाता जाता है या पर उन्हें super cool liquid कहते हैं super cool liquid कहते है च blessedCK कहा जाता है धिक ती है एक अधर आरेजमेंट की की Jen शुल अध्य भीर दे हिएं दे लांघ रहेंड उडर जो crystal in है उनकाática long range order होता है और जो अम औरफास होते है वह short range order होता है long range से ताथ पर यह है कि किस्ट लाइन सॉलिड को continue देखते हैं किस्ट लाइन सॉलिड को अगर हम देखते रहते हैं तो किस्ट लाइन सॉलिड में होता यह है कि वो पूरे entire the crystal एक जैसे दिखाई देते हैं लेकिन अगर वही बात हम amorphous की करते हैं तो वो sort range होते हैं कुछ समय में खुछ देखते हैं उसकी बाद फिर कुछ और देखने लिखते हैं तो यह हमने differentiate करने वाली बात की गई तो यह आपने differentiate बढ़ने वाली बात पढ़ ली अभी हम देखो सब जो कुछ है वो book में जो दिया है line by line book है आपके सामने लेकर अभी केवाद 17 लोग जोड़े हुए हैं आप थोड़ा सा गल्स और boys आपस में गुरूप में comment कर दीजे के जोड़ जाएं 7 minute की class हो चुकी 17 लोग जोड़ पाए भी तर ठीक है तो जल्दी से सब को जोड़िएगा चली अगली बात हो जा रही है यहाँ पर के amorphous solids are useful material amorphous solids है वो useful material है जैसे glass है, rubber है, plastic है मैंने day to day light में इनका आपन जानते है कि हर छेतर में इनका अपना कहीं ना कहीं उप्योग होता ही है इसके लावा amorphous silicon is one of the best photovoltaic material photovoltaic material क्या होते हैं photovoltaic cell होता है जिसमें कि light गिरने पर उसको वो क्या कर देते हैं light गिरने पर उसमें वो होता क्या है कि हमारी light energy को वो electrical energy में convert कर देते हैं, ठीक है तो amorphous silicon is one of the best photovoltaic material available for conversion of sunlight into electricity, देखे sunlight into electricity तो आप देख पा रहे हैं कि इसमें sunlight को किसमें convert करने का काम किया आपने जो sunlight है वो electricity में convert करने का जो काम करता है marker इसा गया ठीक है ओके अब हो जाएगा ठीक है sunlight into electricity तो इस तरीके से आपने जो बात की है इसमें तो हमारे जो photovoltaic material होते हैं वो क्या करते हैं sunlight को electricity में convert करने का काम करते हैं ठीक है sunlight में electricity को sunlight को electricity में convert करने का काम करते हैं तो आगे एकर हम बात करें इसमें तो अब question आ रहा है in text why are solid rigid जवाब यह है कि solid rigid क्यों होते हैं because they have a strong intermolecular attraction why do solid have a definite volume इनका definite volume क्या होता है क्योंकि यह rigid होते हैं एक दूसरे के साथ strongly attract रहते हैं so compact रहते हैं classify the following as amorphous or crystalline solid इनको आपको classify करना है कि इनमें से कौन से amorphous है और कौन से crystalline है तो भाई इसमें जितने भी आपको polymer दिखेंगे ध्यान दिखिए जो polymer होते हैं ठीके जो polymer होते हैं एक्चल में जितने भी टाइप की polymer है वो सब amorphous solid होते है ठीके जितने भी metal है या salt है वो सब crystalline में आते हैं अगला question है अगला question जो कहा जा रहा है वो यह है why is glass consider a super cool liquid क्यों glass को super cool liquid consider किया जाते तो अपने देखा था जो building है उन पुरानी building में लगे हुई जो glass है उनकी thickness जो है वो bottom की तरब थोड़ी सी मौटी हो जाती है और top की तरब वो पतले हो जाते है तो इसका मतलब यही है कि वो धीरो धीरे flow करने का character रखते है ठीक है और यह कहा जा रहा है अगर रफ्रेक्सिव इंडेक्स ऑफ शॉलेड इस ऑफ ज़गा होगा तो सॉलेड का नेचर क्या होगा और फिर उसकी cleavage property क्या होगी तो अगर सभी तरब से एक जैसा है तो वो जरूर ही amorphous होगा क्योंकि किस लाइन तो कैसे होते है एन आइसो ट्रॉपिक होते है लेकिन amorphous आइसो ट्रॉपिक होते है तो रेफ्रेक्सिव इंडेक्स अगर हमारा देखने पास same value आ रही सभी डारेक्शन में इसका मलब वो amorphous solid है क्योंकि वो एन आइसो ट्रॉपिक होंगे सभी डारेक्शन से एक जैसे होंगे तो फिर उनकी cleavage property की बात करेंगे तो क्या होगा तो cleavage property में क्या होगा कि वो smooth cut नहीं देंगे तो समस्या यह है कि अब हमें लग रहा है चलिए अब अब attendance दे दीजे boys अपनी attendance दे दीजे boys जो हैं वो अपनी attendance दे दे boys अपनी attendance दे दे तो बिसाल रोहित से यह attendance शुरू होती है तो बिसाल रोहित है बिसाल रोहित दीपक कुस्वा अन्राग दुवे आका समोर तो और जल्दी देख लीजे कौन-कौन चुड़ गए तो जल्दी जल्दी से आप कमेंट कर दीजे भाई ग्रुप में चार लोगों की attendance आई है अवीदा केबल बिसाल दीपक अन्राग आकास इसके बाद सुनिल कुस्वा हो गए पांच में यही नहीं तो कमेंट कहां से करेंगे हमें लग रहा है यही इस्तिती है पांच लोग जोड़े हुए है पांच लोग है केबल अभी आरेन हो गए च्छे हो गए चलो ठीक है ओके तो कुल मिला करके तो अनुराग तो नहीं देख लेना यह च्छे लोग हैं हमें नहीं लग रहा कि आज बॉइज में इसके आंगे कुछ लोग हैं भी नहीं साहिए ठीक है अब एक काम करिए गल्स अपनी कमेंट दे दीजे गल्स कमेंट दे दीजे गल्स कमेंट कर दीजे नबदी पौर आ गया चलो मैं भी है चलो ओके तो अब है गुबरे ले आप देख लो छेकी जगाए आठ हो गया लेकिन आज एपसेंट बहुत है आठ बॉइज वेदी का नंबर दो रागनी वेदी का कबिता अंसिका साख्षी काजल सोनम कामनी हिमानी मुसकान दस गल्स हो गई है बस तो इसलिए बस दस वो गए और आठ नो कुश्वू, 9, 10, 11 और अनामी का बारा है, 12 गल्स हो गई है यह और 6-7 बस वो थे, बलावर है बोइज नहीं है आज प्रजेन ठेक है और देखते हैं और कोई गलस में आना है अब देखें तो अब हम देखते हैं क्लासिपिकेशन आप किस्टलाइन सॉलिट में क्या लखा है इन सेक्षन बन पॉइंट टू भी हैव लण अबाउट दा अबाउट एम और फा सबस्टेंसेस एंड डेट देव ऑनली सौट रेंज और ठीक है तो जो हमारे अमपर सॉलिट है उनकी सौट रेंज और होटर होती है हाओवर मोस्ट ऑप दा सॉलिट सॉलिट सॉटेंसेस आर क्रिश्टलाइन नेचर जबकि हमारे नेचर में मेकजुयम जो हैं वो किस तरीके से हैं क्रिश्टलाइन है ये और देख लेना भईया ये बाद वाद में जुड़ रहे हैं इनको भी देख लेना जैसे देसे नेटवर्क समस्या भी आ रही हो मानसी को सबाब भी हो गई गल्स तो हमें लग रहा है कि लग वो गए एक आथ को छोड़के सभी जुड़ चुकी है ठीक है तो देखिए इसमें क्या लखा हुआ है ठीक है अप चांग जाटा आप देख लेना भईया गोवरेले जी अनुराग दोबे दोनों लोग देख लेना जो अभी कमेंट कर रहे हैं उनको भी कंसीर कर लेना हो सकता है लेट लटीफ सही लेकन आतो गए है कुछ इसू भी हो सकता है नेटवर्क तो हम आगे बढ़ना शुरू करें इन सेक्षन बन पॉइंट टू भी हैवाउट अमोर्फस सबस्टेंश और जो नौन मेटलिक अलीमें लाइक सलफर फॉस्पोरस और आयोडी and compounds like sodium chloride, zinc sulfate and naphthalene from crystalline solid जितनी भी मैटल है वो सब crystalline में आती है जो भी solid होते हैं अपने हमारे salt substances होते हैं generally वो भी हमारे crystalline में आते हैं crystalline solid can be classified on the basis of the nature of intermolecular forces operating in them तो जो crystalline solid है इनको constituent particle कौन से है और उन constituent particle की बीच में किस तरीगे के attraction है constituent particle कौन से है और उनके बीच में किस तरीगे के attraction है ठीक है तो इस बेस पे जो crystalline solid है उनको हम लोगों ने क्या किया four categories में divide कर दिया चार categories में divide कर दिया ठीक है तो वो चार categories में हो गाएंगे तो अब हमें उनी को पढ़ना है वो चार categories कौनसी कौनसी है ठीक है तो देखें समझ गए किस किस बेस पर constituent particle कौन से है और उन constituent particle के बीच के intermolecular attraction कैसे है तो इसी की बेस पर ये depend करेगा कि हमारे crystalline solid किस तरीके के होते है तो अब इनके बारे में पढ़ना है तो सबसे पहले पढ़ रहा है हमनों कौन सा molecular solid तो दोस solid substance और दोस crystalline solid in which the constituent particles are molecules and they attract to each other with the help of weak-wonderwalls interaction कि जो constituent particle है वो molecule होंगे और उनके बीच में weak-wonderwalls interaction पाया जाएगा तो लिखा हुआ है molecules are the constituent particle of molecular solid they are further sub-divided into the following categories ठीक है they are further divided sub-divided into the following category तो इन्हें फिर से different categories में classified किया जा सकता है आप लोग थोड़ा सा इसको ज्यान दीजेगा और आप ठीक है तो क्या लेखा हुआ है molecules are the constituent particle of molecular solid they are the further sub-divided into the following category तो किस-किस में एक तो है non-polar solid तो इसमें जो non-polar molecular solid है तो इसमें लिखा है they comprise of either atoms for example argon and helium और the molecules form by non-polar covalent bond for example H2Cl2 and I2 तो जो non-polar molecular solid है तो या तो इसमें या तो इसमें inert gases होते हैं तो इसमें inert gases होते हैं और या फिर इसमें non-polar molecules like that H2, N2, O2 जिनमें polarization नहीं हो क्योंकि हम जानते हैं similar atom के combination से बने हुए होते हैं तो उनमे polarization नहीं होता तो इसमें polarization नहीं होता लिखा हुआ है और या फिर आटम्स फॉर एक्जाम्पल आगन और हिलियम और दा molecules फॉर्म बाइ दा non-polar covalent bond फॉर एक्जाम्पल H2, Cl2 and I2 इन इस solid दा atoms और molecules are held बाई weak dispersion force और लंडन force और जिसको हम लोग wonderful force भी कहते हैं ठीक है about which you have learned in class 11 ठीक है उसने कहा 11th class में इनको पढ़ चुके हो these solids are soft and non-conductor of electricity ये solid जो होते हैं soft होते हैं और non-conductor होते हैं electricity के क्योंकि हम जानते electricity conduct करने के लिए सिर्दो चीए चाहिए या तो चाहिए जब soft होंगे तो इनके melting point जो होंगे वो low होंगे they have low melting point and are non-conductor of electricity they have low melting point and are liquid और gacy assisted क्योंकि देखो इनके बीच में strong attraction नहीं है और जब इनमें strong attraction नहीं है तो वो strong attraction नहीं होने की बज़े से ये कैसे होंगे soft होंगे ठीक है इसके बाद दूसरा हो गया हमारा polar molecular solid दूसरा कौन सा हो गया polar molecular solid तो अब देखते हैं इसको जा समस्या आ रही है आप पड़ाएं दूसरा polar molecular solid तो जो polar molecular solid है अगर हम उसकी बच्ट करें तो क्या लखा है the molecules of substances like SCl, SO2, etc ठीक है SCl और आपका SCl है H2O है तो अपने आपी सौन्ज में आ रहा है कि इनमे polarization होगा क्योंकि जब वो कोई bond S A atoms के बीचे बना हो जिनकी electro negativity में difference हो electro negativity में difference हो इनके बीच में अगर बना हुआ हो तो फिर उनमे polarization आएगा एक जगाए positive एक जगाए negative charge create हो जाएगा एक तरह positive charge होगा एक तरह negative charge आ जाएगा क्या लेखा हुआ है polar molecular solid में the molecular substances like SCl, SO2, etc. are formed by the polar covalent bond the molecules in such solids are held together by relatively stronger dipole-dipole interaction these solids are soft and non-conducted of electricity soft होते हैं और non-conducted होते हैं electricity के their melting point are higher than those of the non-polar molecules ये non-polar molecules के comparative क्या होते हैं इनमें interaction molecular force जो है वो हाई होता है their melting points are higher than those of non-polar molecular solid and most of these are gases or liquid under room temperature and pressure solid SO2 and solid ammonia are some example of such solid तो polarization होगा क्योंकि SO2 में sulfur और oxygen की electronegativity difference है इसी तरीके से ammonia में भी nitrogen और hydrogen की electronegativity में difference है ठीक है इसके बाद हम लोग पढ़ रहे हैं अगला hydrogen bonded molecule so hydrogen bonded जो molecule है so आप जानते हैं ऐसे molecule होते हैं जिनमें की hydrogen bond पाया जाता है ठीक है hydrogen bond पाया जाता है तो hydrogen bonded molecular solid the molecule the molecules of such solid ज्यान से सुनिएगा हमें एक एक लाइन पढ़ना है कि बुक में एक एक लाइन में कोई एक चीज रहना जाए क्योंकि याद रखिएगा CVSC का जो question paper बनेगा आपका 12th glass का वो आपकी बुक की एक एक लाइन में से आएगा तो अगर आपको एक एक लाइन किलियर नहीं है तो आप कहीं भी doubt में रहेंगे तो इसलिए हम एक एक लाइन से आपका revision करा रहे हैं हम पूरा syllabus क्प्लिट कर चुए हैं आपको मालूम है हम revision कर रहे हैं तो आपको पहले note से करा है फिर आप लोगोंने का नई note से नहीं करा है यह सर तो फिर आप लोगों की demand पर हम आपका revision जो है वो NCRD book की line by line से करा रहे हैं तो इसलिए आप थोड़ा सा जो 20 लोग जुड़े हुए हैं अगर इसमें तीन दिन से जादा कोई absent होगी फ्रिजेंट सर, मानवेंद और विसाल अगरवाल आप एक जगह कैसे हो सकते हैं चली होगे हो सकता है आप ठीक है तो इसके बाद देखे जैसा कहा गया hydrogen bonded molecular solid the molecules of such solids contain polar covalent bond जैसे कि हम जानते हैं hydrogen bond किसे हैं बनता है फॉन element होना चाहिए hydrogen के साथ में oxygen, fluorine और nitrogen होगा तो जाकर कि उसके बीच में hydrogen bond बनते हैं तो the molecules of such solid contain polar covalent bond between hydrogen and phone FON होगे fluorine oxygen, nitrogen atom strong hydrogen bonding bind molecules of such solid like H2O, ice बन जाता है water molecules के बीच में hydrogen bonding बनती है they are non conductor of electricity ये electricity के non conductor होते हैं generally they are ballet eye liquid और soft solid under room temperature and pressure चली इसके बाद दूसरा होगे आपना कौन सा ionic solid तो जो ionic solid है उनमें constituent particles क्या होते हैं? ions होते हैं और जो ionic solid उनमें constituent particle हैं ions हैं जो की opposite charge positive or negative charge के साथ attract रहते हैं और ये हमारे conductor होंगे इनके melting of boiling point high होंगे because they are stronger और rigid हैं और इनमें ions की presence की वज़े से ये conductivity flow करेंगे इसके अलाबा जो अपना अगला है जिसको हम metallic solid कहते हैं तो इसमें जो constituent party कर रहे हैं होंगे और इनके बीच में metallic bond पाये जाएगा जिसको की आपने पड़ा हुआ है डूड थियोरी से डूड ने electron pool थियोरी के बारे में समझाया था और जो electron pool थियोरी है उसके according बताया गया था कि जो हमारे metallic crystal होते हैं उनमें metal atom होते हैं और चुकि जो metal atom है उनकी tendency होती है electron donate करने की ठीक है उनकी tendency होती electron donate करके नहीं लिखा है metal are orderly collection of positive and surrounded by and held together by a sea of free electron तो electronों का समुद्र होता है इसमें और जो electronों का c है root theory के according हम सब जानते है कि वो electron का c है वो metal नहीं तो बनाया है क्योंकि जो metal atom है उनकी ने electron donate किया so metal are orderly collection of positive and surrounded by and held together by a sea of free electron these electrons are mobile and are evenly spread out throughout the crystal each metal atom contributes one or more electron सब ही metal atom क्या होते है एक से या एक से ज़्यादा electron donate करते है जिससे उन पर positive charge केरी हो जाता है और जब metal atom पर positive charge हो जाता है और उन्हीं से निकले हुए है जो electron से वो negatively charged होते है so negatively charged electron का positively charged metal atom के साथ में attraction होता है और ऐसे attraction को metallic attraction और ऐसे crystal को metallic crystal कहा जाता है ठीक है so ये क्या होते है हमारे कि इन में इन में ये rigid होते हैं और ये conductivity flow करते हैं due to the presence of due to the presence of free ions ions इसका जो four और last हम लोग classification पढ़ रहे है वो ये है covalent और network solid ठीक है covalent और जो network solid है उसमें क्या है कि crystalline solid जो होते है ठीक है वो non metal जो रहते हैं उनके बीच में हम जानते हैं कि electron की sharing होती है और जब electron की sharing होती है तो sharing से जो covalent molecules बनते हैं और वो gent molecule कहलाते है क्योंकि ये size में बहुत बढ़े होते हैं ये question आ जाता है कि gent molecule किसे कहते हैं तो चुकि ये size में बढ़े होते हैं देखे रहे हो जैसे आप grape height और diamond आपके सामने हैं तो ये size में बढ़े होते हैं इसलिए ने gent molecule कहा जाता है covalent bonds are strong and directional in nature covalent bond strong होता है और directional होता है इसलिए ऐसे molecule का specific geometry आ जाती है जैसे कि silicon carbide आपको बताया जा रहा है diamond, grape height अब इसमें exceptional case होता है वैसे तो ये insulator होते हैं लेकिन अगर हम grape height की बात करें तो ये electricity flow करते हैं क्योंकि grape height के carbon में एक एक electron क्या रहता है free रहता है, moving electron रहता है इसलिए grape height जो है, वो current flow करता है यहीं पर एक question और बन जाता है कि जो diamond है, वो क्यों rigid होता है और क्यों hard होता है तो diamond इसलिए rigid होता है क्योंकि diamond में जो carbon carbon है वो tetrabalancy so करता है और यह carbon अगले carbon से जोड़ जाता है और यह जैसा कि आप देख पा रहे हो इस तरीके से यह gent molecule बना लेता है और large molecules का macromolecules का formation कर लेता है और इस परकार से diamond तो insulator होता है क्योंकि इसमें कोई भी free electron नहीं होता लेकर अगर वहीं बात graphite की की जाए तो graphite के carbon में एक free electron रह जाता है क्योंकि हमको मालूम है कि जो graphite है उसके carbon में SP2 hybridization होता है और वहीं diamond की बात करें तो उसके carbon में SP3 hybridization होता है इसलिए इसमें कोई भी जो हमारा diamond है उसमें कोई भी free electron नहीं देता और free electron नहीं देता तो इसकी वज़े से ये electricity flow नहीं कर पाते तो ये अभी हमने आपके इसके चार जो classification है वो पढ़ लिए अब यहाँ आप compare करिए comparative study है जो हम लोगों ने पढ़ा वही होगा ठीक है इस पर हम लोग चर्चा कल करेंगे कम लोग जोड़े हैं एक से दूसी जगह जो जाते हैं ठीक है तो उनको moving electrons कहा जाता है जब एक से दूसी जगह जाते हैं तो उनको moving electrons कहा जाता है तो इनमें moving electron पाये जाते हैं ग्रेफाइड में फ्री electron पाये जाता है जो की bond नहीं बना रहा है फ्री है movement करने के लिए फ्री है उसको moving electron कहा जाता है चलिए आप जितने लोगों ने सुना आप सभी का धन्वाद आप ncrd book cover देखते रहिएगा covid से अपने आपको बचाईए सासन के निये मौका पालन करिए और इसके साथ hardware करिए ठीक, जैमाई की जैहन